आज हम जिस कंपनी के ऊपर बात करने वाले हैं, सबसे पहले उसके सारे परसेंटेज के ऊपर नज़र डालेंगे, जैसे कि sales growth, profit growth percentage and बाकी सारी चीज़ें। Then हम डिस्कस करेंगे कि कंपनी फंडामेंटली कैसी है, टेक्निकली कैसी है, एंड then फिर उसके बैलेंस शीट पे भी नज़र डालेंगे कि क्वार्टर फोर का रिजल्ट जो आया वो कैसा है उस कंपनी का। Then फिर हम देखेंगे कि Levels and Target क्या निकल के आते हैं। तो चलिए फिर टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ सेल्स ग्रोथ, तो पिछले पाँच साल में आप देखेंगे ऑलमोस्ट कंपनी ने ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास अपना जो सेल्स ग्रोथ है उसको मेंटेन किया है। थ्री इयर्स में आप देखेंगे कि और भी बढ़े एंड वन ईयर में आपको काफ़ी शानदार परसेंटेज इसके देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेल्स ग्रोथ है पिछले पाँच साल में आपको बढ़ता हुआ ही दिख रहा है, जो कि एक यहाँ पे आपको पॉजिटिव साइन देखने को मिल रहा है। अब अगर बात करें इसके हम प्रॉफिट ग्रोथ की, तो प्रॉफिट ग्रोथ में भी आप जो परसेंटेज देख रहे हैं वो आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं। जैसे कि अगर हम बात करें पिछले पाँच साल की, पिछले पाँच साल में थर्टी सेवन परसेंट था, पिछले तीन साल में सिक्सटी नाइन परसेंट के आसपास था, almost sixty seven percent we can consider it. और अगर हम पिछले एक साल की भी बात करें तो आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी सेवन परसेंट के आसपास इनके प्रॉफिट ग्रोथ में एक आपको उछाल देखने को मिल रहा है। तो जो कि यहाँ पे हम जो नंबर्स देख रहे हैं वो बहुत अच्छे नंबर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। अब बात करते हैं इसके आर ओ ई के बारे में। अगर हम आर ओ ई देखें तो आर ओ ई भी आपको साल दर साल आपको बढ़ता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। इसके आर ओ ई परसेंटेज आप देख सकते हैं पिछले पाँच साल में नाइन परसेंट, थ्री ईयर्स में टेन परसेंट एंड वन ईयर में इलेवन परसेंट के आसपास नज़र आ रहा है। अब बात करते हैं आर ओ सी ई की। आर ओ सी ई में भी आपको नंबर्स जो हैं वो आपको अच्छे दिख रहे हैं। पिछले पाँच साल में फोर्टीन परसेंट, अगेन थ्री ईयर्स में फोर्टीन परसेंट, आपको थोड़ा सा एक साल के बीच आपको थोड़ा सा यहाँ पे डिप देखने को मिल रहा है। बाकी ऐसे अगर हम नंबर्स की बात करें परसेंटेज की तो अच्छे खासे हमें हर एक चीज़ों के नंबर्स नज़र आ रहे हैं। अगर हम डेट की बात करते हैं, कंपनी के ऊपर बहुत कम आपको परसेंट, कम पॉइंट में आपको जो है वो डेट देखने को मिल रहा है। तो अब अगर कंपनी के बारे में बात करें तो आज हम बात करने वाले हैं अंबर एंटरप्राइज के ऊपर। तो जो अंबर एंटरप्राइज कंपनी है ये है original equipment manufacturer, that means O E M. यहाँ पे इसमें क्या होता है, ओ ई एम होते क्या है, जो कभी जो बड़ी कंपनीज होती है जब उनके बिजनेस जो होते हैं मेन बिजनेस, उनको वो थोड़ा आउटसोर्स कराती है। That means उनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो बाहर से किसी और कंपनी से वो मैन्युफैक्चर कराते हैं एंड then फिर वो अपने ब्रांड के अंदर बेचते हैं। तो वहीं ये जो अंबर एंटरप्राइज है वहीं इनका काम आता है, जो कि ये एयर कंडीशनर मैन्युफैक्चरर हैं। बाकी दूसरी कंपनीज़ के लिए ये एयर कंडीशनर मैन्युफैक्चर करते हैं एंड then फिर बाकी जो दूसरी कंपनीज़ हैं जो इनके क्लाइंट्स हैं वो अपने अंडर फिर इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो अपने अंडर बेचते हैं अपने ब्रांड के अंडर। तो अगर हम बात करें कि कौन-कौन से इनके क्लाइंट हैं, तो एक बार नज़र डालते हैं। अब अगर इनके क्लाइंट पे नज़र डालें तो आप देख सकते हैं जैसे कि Mahindra, Godrej, Daikin, Hitachi, LG, तो ये काफ़ी सारे हैं जो इनके अंडर, जो इनके प्रोडक्ट्स होते हैं इनके ब्रांड के अंदर बिकते हैं। तो आप कह सकते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि काफ़ी वेराइटीज़ ऑफ जो प्रोडक्ट्स हैं वो इनके अंडर आते हैं। तो एक बार हम प्रोडक्ट के ऊपर भी नज़र डाल लेते हैं। अब अगर इनके हम प्रोडक्ट के ऊपर नज़र डालें तो आप देख सकते हैं जैसा कि ये जो कंपनी है ये मैन्युफैक्चर करती है रूम एयर कंडीशनर, जिसके अंदर ये काफ़ी सारे आते हैं, window room air conditioner, split air conditioner, inverter split air conditioner. अगर हम एसी कंपोनेंट की बात करें तो heat exchanger, electric motor, copper tubing, sheet metal component, non AC component and अगर हम नॉन एसी कंपोनेंट की भी बात करें प्लास्टिक, वैक्यूम फॉर्मिंग, तो काफ़ी सारे इनके प्रोडक्ट्स हैं जो कि आप यहाँ पे नज़र डाल सकते हैं। अब अगर वहीं हम मोबिलिटी के बारे में बात करें तो रेलवे एयर कंडीशनर हो गए, आ, उसके बाद मेट्रो एयर कंडीशनर है, बस है, डिफेंस एंड टेलीकम्युनिकेशन है, तो काफ़ी वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स हैं जो ये कंपनी दूसरे ब्रांड्स को प्रोवाइड करती है अपने अंडर। अब अगर इसके आगे हम कंपनी डिटेल और भी देखें तो पहले हम इसमें बात करेंगे बाकी जो कंपनी डिटेल में है कि इनके अभी आज आए हैं क्वार्टर फोर के रिजल्ट। तो सबसे पहले एक बार हम क्वार्टर फोर के रिजल्ट पे भी नज़र डालते हैं कि कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया है, क्या कंपनी ने कुछ डिविडेंड दिया है अपने शेयर होल्डर्स को या फिर नहीं। फिर आगे हम बढ़ेंगे वीडियो में जहां हम बात करेंगे चार्ट के ऊपर और भी बाकी इनके इस कंपनी के वैल्यूएशन के ऊपर भी बात करेंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में भी बात करेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें। तो अगर इसके Q4 के रिजल्ट के ऊपर बात कर रहे हैं, देखते कंपनी ने कुछ डिविडेंड दिया है या नहीं, तो I think company ने अभी तक कुछ डिविडेंड डिक्लेयर नहीं किया है या फिर कुछ मीटिंग, बोर्ड मीटिंग में जो भी है इन्होंने कुछ भी बात नहीं किया है डिविडेंड के ऊपर। सीधा चलते हैं इसके बैलेंस शीट के ऊपर जहाँ पे हम देखते हैं परफॉर्मेंस। बैलेंस शीट पे जो हमें नज़र आ रहे हैं नंबर्स वो हैं सारे लाख में, बट हम बात करेंगे इसको करोड़ में। तो अगर हम सबसे पहले बात करते हैं इस कंपनी के टोटल इनकम फ्रॉम ऑपरेशंस की, तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि कंपनी के पिछले साल क्वार्टर फोर के नंबर्स, इस साल के क्वार्टर फोर के नंबर्स, देन फिर पिछले क्वार्टर थ्री के नंबर्स और इस बार क्वार्टर फोर के नंबर्स। तो अगर हम जैसा बात कर रहे थे टोटल इनकम फ्रॉम ऑपरेशंस की, इनके जो टोटल इनकम है वो कैसे बन के आए हैं, तो अगर हम इनके इनकम पे नज़र डालते हैं पिछले साल के तो वो थे one thousand three hundred and fifteen crore का। इस बार बात कर रहे हैं तो वो है one thousand six hundred six crore का। तो अगर हम परसेंटेज वाइज बात करें कि टोटल इनकम में जो इनके मुनाफा आया है, मतलब that means जो जंप आया है वो कितना है, तो ट्वेंटी टू परसेंट का हमें जंप देखने को यहाँ पे मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अब अगर वहीं बात करते हैं हम क्वार्टर बेसिस पे तो ये आया है 773 करोड़ का इनका इनकम जनरेट हुआ है और ये है क्वार्टर थ्री में, क्वार्टर फोर में जो है वो 1606 करोड़। तो अगर हम यहाँ पे भी परसेंटेज वाइज बात करें तो आप कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट 108% का इनके टोटल इनकम में हमें जंप देखने को मिल रहा है। तो अगर हम टोटल इनकम की बात करें तो हमें काफ़ी अच्छे परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी and quarter on quarter basis पे भी। अब सीधा चलते हैं इसके टोटल एक्सपेंस के ऊपर कि इनके खर्चे जो हैं वो कैसे निकल के आ रहे हैं। तो अगर हम खर्चे की बात करते हैं तो यहाँ पे हम देख सकते हैं जो नंबर्स हैं वो है दिस वन. बाकी एक्सपेंसेस में आपको काफ़ी सारे इनके पैरामीटर्स दिख जाएंगे, वो आप चाहे तो आप वीडियो को पॉज करके या फिर आप रोक के आप देख सकते हैं सारे नंबर्स एंड फिगर्स। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे यहाँ पे टोटल एक्सपेंस की, तो टोटल एक्सपेंस में जो है नंबर्स वो है 1245 करोड़ का इनका खर्चा पिछले क्वार्टर फोर में था, इस बार है 1490 करोड़ का। तो अगर हम कहें तो खर्चे जो है इनके वो आपको बढ़े हुए दिख रहे हैं। वहीं अगर हम क्वार्टर क्वार्टरली बेसिस पे बात करें तो वो है 733 करोड़ का। अब वहीं आप इस बार बात कर रहे हैं तो आप देख ही सकते हैं कि नंबर्स जो है 1490 करोड़ का। तो यहाँ पे आपको परसेंटेज, यहाँ पे आपको क्वार्टर बेसिस पे भी दोनों ही जगह, मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी एंड क्वार्टरली बेसिस पे दोनों ही जगह जो है वो एक्सपेंस आपको काफ़ी बढ़े हुए नज़र आ रहा है। अब बात करेंगे इसके टोटल प्रॉफिट की कि प्रॉफिट कितना निकल के आ रहा है सालाना बेसिस पे एंड क्वार्टर बेसिस पे। अब जैसा कि हम यहाँ पे नंबर्स देख सकते हैं जो है net profit for the period के नंबर्स। अब अगर हम बात करें पिछले साल क्वार्टर फोर की तो आप देखेंगे सिक्सटी टू, सिक्सटी टू करोड़ का इनका जो था वो नेट प्रॉफिट में आपको नंबर्स देखने को मिल रहा है। अब अगर बात करते हैं इस साल क्वार्टर फोर की तो आप देख सकते हैं 76 करोड़ के आसपास इनका जो है वो नेट प्रॉफिट इनका बन के आ रहा है। अब अगर परसेंटेज वाइज बात करते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो आप कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट 20% का जंप देखने को मिल रहा है हमें इनके शुद्ध मुनाफा जो इन्होंने बनाया है उसमें। अब अगर बात करें हम क्वार्टरली बेसिस पे तो वो आपको नज़र आ रहा है 27 करोड़ के आसपास। एंड अगेन जो क्वार्टरली बेसिस पे देख रहे हैं तो इस क्वार्टर अगर बात करें तो सेवेंटी सिक्स सेवेंटी सिक्स करोड़ के आसपास। तो जैसा कि पिछले क्वार्टर था ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन करोड़, इस बार है 76 करोड़। तो अगर हम परसेंटेज वाइज बात करते हैं तो ऑलमोस्ट 180% के आसपास इनका जो नेट प्रॉफिट है वो निकल के आ रहा है। तो आप अगर परसेंटेज वाइज देखते हैं अच्छा खासा नंबर आपको नेट प्रॉफिट में भी नज़र आ रहा है। तो कंपनी ने ओवरऑल टोटल इनकम भी बहुत अच्छा जनरेट किया है एंड उसी के बेसिस पे टोटल जो इनका जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है वो बहुत ही शानदार नंबर्स में या फिर आपको परसेंटेज में देखने को मिल रहे हैं। अब देखते हैं इसके हम ईपीएस पे क्या हाल है।
अगर हम ईपीएस पे नज़र डालें तो वो भी आप देखेंगे कि ईपीएस भी आपको अगेन बढ़े हुए दिख रहे हैं ईयर ऑन ईयर पे भी और क्वार्टरली बेसिस पे भी, तो काफ़ी अच्छे रहे हैं इस बार इस कंपनी के quarter four and year on year basis पे रिजल्ट्स। अब अगर हम इस कंपनी के वैल्यूएशन की बात करें कि कंपनी की वैल्यूएशन कैसी है, तो आप देख सकते हैं कि कंपनी का ईपीएस जो है वो आपको अभी फ़िलहाल इसमें तो थर्टीन दिख रहा है, वन सेकेंड सॉरी, इसका ईपीएस जो है वो है ट्वेंटी टू के आसपास, जैसा कि हमने अभी बैलेंस शीट पे भी देखा था ट्वेंटी टू के आसपास है। तो हमेशा ट्वेंटी परसेंट से अबव अगर ईपीएस है तो काफ़ी अच्छा माना जाता है। वहीं अगर हम बात करें इंडस्ट्री पीई की, तो इंडस्ट्री पीई आपको 88.94 ऑलमोस्ट 89 के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। बट वहीं अगर इसके हम स्टॉक पीई की बात करते हैं तो स्टॉक पीई इज़ 229, तो आपको काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएशन जो इसका है वो काफ़ी ऊपर आपको देखने को मिल रहा है। बिकॉज ये जो कंपनी है ये कोई छोटी मोटी भी कंपनी नहीं है। इसके कंपनी के अभी आपने देखे हैं sales growth, sales growth percentage and वहीं पे प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज आपने देखे हैं, और कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी किया है अभी तक इतने लंबे टाइम में। तो इस वजह से भी हम कह सकते हैं कि कंपनी क्योंकि बहुत दिग्गज कंपनी है तो आप कह सकते हैं कि अगर इसका वैल्यूएशन थोड़ा हाई है तो भी चलेगा। अब अगर हम डिलीवरेबल्स की बात करते हैं तो लास्ट जो ट्रेडिंग डे था दैट मीन्स फ्राइडे, तो उस दिन 58% के आसपास लोग इसको अपने डीमेट अकाउंट में लेके जा चुके हैं। अब एक बार हम नज़र डालते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे और फिर देखते हैं कंपनी के ऊपर प्लेज है या नहीं है। अब जैसा कि नज़र हम डाल सकते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स इसके कैसे दिख रहे हैं, तो आप देखेंगे कि जो प्रमोटर्स के पास होल्डिंग है मार्च 21 में आपको पिछले जून 2020 से आपको घटे हुए दिख रहे हैं। दैट मीन्स इन्होंने जो है फ्रॉम सितंबर 20 से ही यहाँ पे कट शॉर्ट कर दिया था, जो कि फिर यहाँ से आप देख सकते हैं कि सितंबर 20 से लेके मार्च 21 तक एक कंसिस्टेंसी मेंटेन किया है प्रमोटर्स ने इसके शेयर होल्डिंग को लेके। अगर अब अगर बात करते हैं हम एफआईआई के होल्डिंग्स की, तो एफआईआई ने अपनी होल्डिंग्स को धीरे-धीरे करके यहाँ पे अपने बढ़ाया है। सिर्फ आप थोड़ा सा एक माइनर सा डिफरेंस आपको दिख रहा है दिसंबर 20 से लेके मार्च 21 वाले फिगर में। अब अगर डीआईआई की बात करते हैं, डीआईआई ने जून से सितंबर में बढ़ाया था, फिर से घटाया एंड देन फिर मार्च 21 में घटाया। बट अगर जून 20 से लेके अभी तक में एक बार कंपैरिजन करें तो आप देख सकते हैं फिर भी आपको मार्च 21 में बढ़े हुए ही दिख रहे हैं इन कंपैरिजन टू जून 2020। अब अगर वहीं पब्लिक की बात करें, पब्लिक ने अपनी थोड़ी सी शेयर होल्डिंग यहाँ पे तो कट शॉर्ट की है, वो आपको नंबर्स यहाँ पे क्लियरली दिख रहे हैं, आप चाहे तो आप वीडियो को रोक के एक बार देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसके हम कि इस कंपनी के ऊपर प्लेज कितना है, तो यहाँ पे क्लियरली विजिबल है कि कंपनी के ऊपर अभी किसी भी तरह का प्लेज नहीं है, जो भी जो कि ये एक अच्छी बात है।
अब जैसा कि हम बात कर रहे थे कि म्यूचुअल फंड के इनमें जो भी इन्वेस्टमेंट होते हैं वो तो हमने देखे ही है परसेंटेज, बट अगर हम बात करें कौन-कौन से म्यूचुअल फंड्स हैं जो कि इसमें इन्वेस्टेड हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे नाम आपको दिख रहे होंगे। Tata India tax saving fund direct growth, इनके ऑलमोस्ट 2.69% यहाँ पे इन्वेस्टेड है। वहीं Sundaram infrastructure, Canara Robeco, L N T emerging, Edelweiss small cap and Kotak small cap, तो ये सारे जो म्यूचुअल फंड्स हैं ये सारे ही इस कंपनी में इन्वेस्टेड आपको दिख रहे हैं। अब अगर कंपनी के रिटर्न के बारे में हम बात करते हैं तो रिटर्न भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा खासा अपने शेयर होल्डर्स को इस शेयर ने बना के दिया है, बिकॉज थ्री इयर्स में 163% के आसपास जो भी है वो रिटर्न दिया है शेयर ने। वहीं टू इयर्स में 304, वन ईयर में 153, तो काफ़ी अच्छे परसेंटेज हमें यहाँ देखने को मिल रहा है। वहीं अगर वन मंथ और थ्री मंथ की बात करें तो वन मंथ और थ्री मंथ के बेसिस पे आपको ये शेयर शेयर आपको थोड़े से डिस्काउंटेड प्राइस पे तो मिल रहा है, बिकॉज तीन से एक महीने के बीच अभी ये शेयर भागा नहीं है, तो आप चाहें तो आप इसमें उस हिसाब से अपना जो भी है बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं, धीरे धीरे करके आप एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर सकते हैं शेयर में। अब एक बार अगर हम देखें कि एनालिस्ट्स की क्या राय है इस शेयर को लेके, तो वो भी देख लेते हैं। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 60% एनालिस्ट्स का कहना है कि आप इसमें चाहें तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पे 60% एनालिस्ट अपनी बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं हम सबको। अब अगर इसके चार्ट पे हम नज़र डालते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये वन वीक के टाइम फ्रेम पे चार्ट ओपन है, जहाँ पे हर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करता हुआ नजर आ रहा है। तो अगर आप देखेंगे कि मार्च का जो फॉल डाउन हुआ था इन 2020, तब ये शेयर जो था ये आपको 920 के लेवल पे पहुंच गया था उस टाइम पे। बट जिसने भी यहाँ पे इन्वेस्ट किया होगा तो उनको आज के डेट में एक अच्छा खासा रिटर्न बना के दिया है इस शेयर ने, बिकॉज अभी मार्च में अगर हम बात करें इस एक साल में, तो अभी हाल फिलहाल इस मार्च में इस शेयर ने three hundred, three thousand six hundred seventy two का हाई लगाया है। तो अगर किसी ने होल्ड किया था तो उनको काफ़ी अच्छा खासा इसमें एक प्रॉफिट नज़र आया होगा। बट अगर हम बात करें कि शेयर का अगर पैटर्न के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी मार्च में तब भी ये अपने सारे ही ईएमए को तोड़ के नीचे की तरफ नहीं आया था, जहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे दिग्गज शेयर थे, स्ट्रॉन्ग, काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर्स थे जो कि अपने सारे ही जो वीकली ईएमए है, सारे वीकली ईएमए को ब्रेक करके नीचे, काफ़ी नीचे आ चुके थे। बट उसके बावजूद भी, इतना स्ट्रॉन्ग फॉल होने के बावजूद भी ये शेयर अपने सारे ही ईएमए को ब्रेक नहीं किया, उसके ऊपर ही रहा है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि अपने जो आप कह सकते हैं कि 200 के आसपास ही रहा है, two sorry hundred, that means yellow वाला 100 वीक ईएमए के आसपास ही रहा है, इसने अपने 200 तक को टच नहीं किया था। तो आप देख सकते हैं कि कितना फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है ये। अब अगर वहीं बात करें अभी हाल फिलहाल के दिनों की, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इस शेयर ने three three thousand six hundred seventy two का हाई लगाया था। उसके बाद आपको अभी फ़िलहाल इस प्राइस पे शेयर आपको नज़र आ रहा होगा, जहाँ पे ये अभी भी अपने जो रेड लाइन है that means red sorry twenty week EMA को ब्रेक नहीं किया, वहीं पे सस्टेन करता हुआ आपको नज़र आ रहा है। तो जैसा कि हमने अभी देखा है कि जो इनके रिजल्ट हैं क्वार्टर फोर के, वो काफ़ी अच्छे आए हैं। तो लोग अगर चाहेंगे तो हो सकता है इसमें थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है। तो उसके बेसिस पे फिर हम बात करेंगे कि इसके आगे सपोर्ट क्या निकल के आने वाले हैं और अगर ऊपर की तरफ जाता है ये शेयर तो इसके Levels क्या निकल के आने वाले हैं, वो भी हम आगे वीडियो में देखेंगे। अब अगर हम थोड़े से छोटे टाइम फ्रेम पे बात करें जो कि है वन डे का, जहाँ पे हर एक कैंडल आपके वन वन डे को रिप्रेजेंट करता हुआ नज़र आ रहा है। तो अगर हम वही बात कर रहे थे कि जब यहाँ पे शेयर ने यहाँ पे जब लगाया था सबसे हाई मार्च में 3672 का, उसके बाद आपको शेयर थोड़ा सा नीचे आता हुआ दिख रहा है। अगर हम वन डे पे बात कर रहे हैं तो अभी भी इसने अपने सारे ईएमए को नहीं ब्रेक किया है। अभी भी ये अपने 20 एंड 50 जो 50 डे ईएमए है उसके आसपास आपको यहाँ पे कंसोलिडेट करता हुआ कुछ दिनों से दिख रहा है। अब अगर बात करें, जैसा कि हम बात कर रहे थे कि हो सकता है अगर प्रॉफिट बुकिंग आपको दिखती है आगे आगे आने वाले टाइम में, that means Monday को, तो जो सपोर्ट इसके निकल के आएंगे वो आएंगे 2950 का। तो अगर आपको उस लेवल पे मिलता है, आपको लगता है कंफर्मेशन कि यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है, तो उस हिसाब से आप इसमें चाहें तो इस इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। अदरवाइज जो हम बात करें 2950 would be the first support, second would be the 2789। तो ये सारे नंबर्स आप नोट डाउन चाहे तो कर सकते हैं। अगर हम वही बात करें और नीचे के लेवल की, तो वो आएगा आपका 2667। तो ये सारे आप नंबर नज़र में रख सकते हैं आने वाले टाइम में, और उसके बेसिस पे आप चाहें तो नीचे के लेवल पे आप बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। अब अगर बात करें कि एमएसीडी के बेसिस पे, जहाँ पे हमें ये भी दिख रहा है हो सकता है इसके ऊपर अब आराम से ये क्रॉसओवर देगा और ये अब ऊपर की तरफ निकलता हुआ हमें नज़र आने वाला है शेयर। और ख़ास करके मैंने भी ये अपने पोर्टफोलियो में इस शेयर को रखा है और लगता है कि ये अभी ऊपर की तरफ जाएगा। तो अगर हम ऊपर की तरफ के जो Levels हैं उसका अगर हम वेट करें तो लेवल मैं आपको बताती हूँ, वो निकल के आएगा 2992 का। उसके बाद आप देख सकते हैं three zero five zero, sorry three zero five zero, otherwise आपको 3168 तक भी ये शेयर जा सकता है। और तो और अगर ये शेयर अच्छा खासा भागेगा तो ये अपने जो प्रीवियस हाई जो है ये काफ़ी ऊपर है बाय the way, but वहाँ तक भी जा सकता है। तो उस हिसाब से अगर चाहें आप तो आप वेट कर सकते हैं आगे लॉन्ग टर्म के बेसिस पे। अदरवाइज़ आपका जो टाइम फ्रेम है उसके हिसाब से आप चाहें तो इसमें प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। तो बाकी हमने आपको दोनों तरफ के Levels एंड Targets दोनों ही बता दिए हैं। आप चाहे तो अपने हिसाब से आप जो भी है डिसीज़न आप वो बना सकते हैं। बाकी कोई भी इन्वेस्टमेंट से पहले एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर कनेक्ट कर ले, because they will guide you better. तो आप चाहें तो आप एक बार कनेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये आपका कॉल है, आपको शेयर लेना है, आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो आई थिंक हमने आज इस वीडियो में काफ़ी चीज़ें कवर कर लिया है, जहाँ पे हमने क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी डिस्कस कर लिए और पूरे शेयर एनालिसिस के ऊपर भी हमने बात कर लिया, Levels एंड Targets के ऊपर भी बात किया। अगर आपको कुछ कमी लगता है इस वीडियो में या कुछ छूट गया हो मुझसे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। बाकी आप वीडियो को शेयर एंड लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। चलिए फिर आपसे मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.